हालो फ्रेंट्स मैं हूं रुष्ट गोल और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं स्माट वच की जो कि आते है शाओमी की तरफ से इस वीडियो में हम बात करेंगे इस वीडियो के काफी शारे फिचर्स के बारे में उसके साथ इस वीडियो की कुछ अच्छी चिसे कुछ बूर चिसे सब चीजे मैं आपको इहां पर बताऊंगा तो अगर है आप काफी टाइम से सोच रहे थे एक स्माट वच लेने की जो कि आपके budget में हो तो आप इस वीडियो को ज़रूर देखते रहीगा अगर आपको वीडियो अच्छी देखे तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिजीगा friends तो शुरू करूँ अगर मैं इस वोट के फीचर से सबसे पैसे यहां पर दिखा गया है और अगर आप इसके बाद बॉक्स के पीछे की तरफ देखे तो यहां पर भी काफी ज़र फीचरस मेंशन की गए है जिन में है activity and sport tracking, GPS, water resistant, उसी के साथ notification, ceramic case, heart rate sensor, music चुके आपको 4GB की storage मिल जाती है, उसे के साथ long lasting battery, always on display और last में यहां पर कुछ warranty की information दी गई है साइट में अगर आप देखेंगे तो package contents यहां पर mention किये गए है friends तो शुरू करते हैं यहां पर जल्दी से unboxing से और आप यहां पर देख सकते हैं काफी यहां पर दिखने वादी watch है उसके बाद यहां पर आपको adapter मिल जाता है जिसकी मेंसे आप इसको charge कर पाएंगे आपको यहां पर मिल जाती है एक flat type micro USB cable जिसको आप use करेंगे इस watch को charge करने के लिए उसे के साथ आपको मिल जाता है कुछ user manuals जिनको मैं यहां पर रख देता हूँ side में तो अगर यहां पर हम आजाएं watch पर friends आप देख सकते हैं काफी अच्छी watch दिखने में जग रही है पीछे की तरफ आप देख सकते हैं यहां पर heart rate sensor यहां पर आपको एक button मिल जाता है जिसकी मेंसे आप इस watch को use कर पाएंगे उसे के साथ अगर मैं इसकी body की बात करूँ तो bleed quality मुझे यहां पर काफी अच्छी दग रही है और अगर इसके strap की बात करें तो कुछ rubber type का material है still यहां पर quality काफी अच्छी है उपर की तरफ यहां पर आपको corning grilla glass भी देखने के दिए मिल जाता है इसके बाद हम कर देते हैं जल्दी से इस watch को own और यहां पर wait करते हैं इस watch को जल्दी से own होने का तो काफी time मल गाए यहां पर इस watch को own होने में friends इसके बाद आपको जाना है Amazfit app में और अपनी watch को लेकि जाना है उस scanner के अंदर जिसके बाद आप बड़ी ही सानी से इस watch को use कर पाएंगे और यहां पर pairing जो है यहां पर आप कर पाएंगे तो यहां पर सबसे पहले हैं अगर हम watch के interface की बात करने हैं फ्रेंट्स काफी चाह interface है left पर आपको कुछ sports के modes मिल जाते हैं उपर की तरफ अगर आप चले जाएंगे तो कुछ settings उगार आपको देखने के लिए मिल जाएंगी यहां पर आप size and airplane mode, auto brightness या किसी brightness level में आप set कर सकते हैं select कर सकते हैं friends उसे के साथ आप यहां से settings में जा सकते हैं settings में अगर आप चल जाएंगे तो आप देख सकते हैं काफी सारी options आपको यहां पर देखने के लिए मिल जाएंगी जिसके मलत से आप अपनी watch को थोड़ा बहुत customize भी यहां पर कर पाएंगे उसे के साथ अगर आप चल जाएंगे left में friends काफी सारी information आप यहां पर देख पाएंगे जहां पर है weather forecast और daily का overview जितने भी steps आपने चले heart rate sensor उसे के साथ यहां पर music अगर आप internet store में use कर रहे हैं उसके बाद alarms, compass और alarms की अगर में बात करूँ यहां पर आप watch में से ही alarms को set भी कर सकते हैं जो कि again एक अच्छी बात है और यहां पर आप देख सकते हैं compass को friends, compass को आप यहां पर बड़ी हिसानी से इस watch में use कर पाएंगे और बड़ी अच्छे तरिके से यहां पर use कर पाएंगे वापी से जाएं तो आगे आपको मिलती है stop watch, sleep monitoring की आपके पास option है friends और training center, last में हैं यहां पर timer अगेन अगर आप चलिए left में तो sports का एक menu आपको यहां पर देखने के लिए मिल जाता है तो काफी सारी settings आप इस watch की यहां से कर पाएंगे friends और यहां पर आप देख सकते हैं आप watch face यहां से set कर सकते हैं friends आप change कर सकते हैं अपनी watch का face जो के यहां पर एक काफी interesting option है friends आपको just select करना है इन काफी सारी options में से एक face को और उसको आप instantly अपनी watch पर देख पाएंगे यहां पर आप देख सकते हैं friends किसी भी face को आप यहां से बड़ी सानी से set कर सकते हैं और एक और जो यहां पर interesting बात है friends आप किसी भी personalized photo को भी अपनी watch पर ऐसे watch face set कर पाएंगे और यहां पर आपको इसकी option देखने के लिए मिल जाएगी और यहां पर options की बात करूँ क्यों है आप आप देख सकते हैं इसकी battery percentage friends और यहां पर आप internal storage भी देख सकते हैं जो कि यहां पर लगबग लगबग 2Gb आपको free देखने के लिए मिल जाती है यह भी इसका एक काफी इचा feature है friends आप इस watch को ऐसे standalone device यूज़ कर सकते हैं तो यहां पर इसकी internal storage को access करने के लिए friends आपको connect करना है इसको अपने PC के साथ आपको लगाना है इसका adapter उसमें लगाना है आपको micro USB और दूसरी तरफ आपको इसको connect कर देना है अपने PC के साथ उसके बाद आप यहां पर देख सकते है friends जैसे कि आपको एक phone को option देखने के लिए मिलता है वैसे ही यहां पर आपको internal storage देखने के लिए मिल जाएगी यहां पर आप देख सकते हैं काफी चारे photos है इसमें आप कुछ भी save कर पाएंगे और यहां पर कुछ songs वगरा अगर आप इसमें add कर देंगे उसके बाद यहां पर आप Bluetooth headset को इससे connect कर पाएंगे और उस Bluetooth headset को आप use कर पाएंगे इस watch की help से songs वगरा सुनने में इसके बाद अगर मैं smart watch को पहलने अपनी list पर अगर आप देख लेता है देखते हैं कि वहां अगर पर यहां पर कुछ भी नहीं हुआ है और यहां पर अगर मैं इस watch को use करने की कोशिश करूँ तो यहां पर आप देख सकते हैं friends watch जो है बिल्कुल ठीक है तो लास्ट में अगर मैं बात करूँ इस watch के कुछ pros और cons की friends मैं आपको बता तूँ कि काफी इच्छी watch यहां पर आपको देखने के लिए मिल रही है काफी इच्छे futures आपको इसमें देखने के लिए मिल जाते हैं अगेन अगर मैं आपको यहां पर बताऊं तो इस watch को आप as a standalone device यूज कर सकते हैं friends ज़रूरी नहीं कि आप हमेशा इस watch को अपनी phone के साथ connect करके रखें और यहां पर आप पूरे sleep के अपने analytics देख सकते हैं अपने walking के analytics देख सकते हैं अगर आप करते है exercise तो आपके लिए काफी helpful device यह हो सकती है friends इसकी price की अगर मैं यहां पर बात करूं लगभग 110 डोलर की आपको मिलती है gear best में से और कुछ discount coupon भी आपको निक्चे description में मैं दिया है friends अगर आप इस watch को खरीदना चाते हैं तो वहां से आपके से खरीद सकते हैं discount coupon को यूज करना मद भूली का friends काफी सारा discount आप उसके मेल से ले पाएंगे और काफी अची है watch है friends अगर मैं इसके कौन्स की बात करूँ तो मैं आपको बता दूँ कि इस watch की मुझे battery life यहाँ पर जादा अची नहीं लगी है हालांकि इतनी बुरी भी नहीं है लेकिन अगर आप GPS, heart rate, sensor वगरा सब कुछ यूज करते हैं चार्जिंग टाइम के अगर मैं बात करूँ फ्रेंट्स लगबग धाई घंटे आपको लगजा थे हैं इस watch को full charge करने के लिए तो यही था इस वीडियो में friends अगर आपको वीडियो अच्छी लगे थे इस वीडियो को लाइक करना आप बिलकुल भी मत भूलेगा अगर आप इस watch के बारे में कुछ जानना चाते हैं तो आपको में पिता सकते हैं निचे कमेंट्स में उसे के साथ आप में मारे चैनल को सुब्स्राइब करना मत भूलेगा friends आनेवाद टाइम में मैं काफी सारी ओर वीडियोस आपके लिए ऐसे ही देके आतार हुँगा इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद friends